State of matters. देखिए मैटर्स की थ्री डिफरेंट States होती हैं। फर्स्ट होता है Solid, नेक्स्ट होती है लिक्विड एंड थर्ड होती है गैस। लेकिन इनके अलावा दो और स्टेट होती हैं, वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले Solid, लिक्विड और गैसेस कर लेते हैं कि ये क्या होते हैं। देखिए Solid, लिक्विड और गैस, इनकी डेफिनेशन अगर देखें तो इनकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो Solid होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो रूम टेम्परेचर से अबव यानी ज्यादा होता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अंडर में रूम टेम्परेचर से ज्यादा होता है, वो होते हैं सॉलिड्स। नेक्स्ट होते हैं लिक्विड्स। लिक्विड वो होते हैं जिनका मेल्टिंग पॉइंट रूम टेम्परेचर से बिलो होता है, यानी रूम टेम्परेचर से भी कम। तो ये जो होते हैं इनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है रूम टेम्परेचर से ज्यादा होगा। मेल्टिंग पॉइंट रूम टेम्परेचर से below and boiling point room temperature से अबव। ठीक है, ये हैं लिक्विड्स। नेक्स्ट होती हैं गैसेस। जो गैसेस होंगे इनका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो रूम टेम्परेचर से बिलो होता है अंडर एटमॉस्फेरिक कंडीशन के अकॉर्डिंग। ये Solid, लिक्विड और गैसेस को रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए हर चीज का अपना मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है। तो जब Solid, लिक्विड और गैसेस की बात कर रहे हैं तो कोई भी चीज हमारे पास, कोई भी जैसे वाटर है, वाटर लिक्विड फॉर्म में है, हमने उसे स्टीम में कन्वर्ट करना है। तो उसे स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए हम वाटर को कितना टेम्परेचर दें कि वो स्टीम में कन्वर्ट हो जाए। अगर हम वाटर को 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देते हैं तो वाटर बॉयल होके स्टीम में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन उसी वाटर को हम कितना टेम्परेचर दें कि वो Solid यानी कि हार्ड हो जाए, यानी कि वो आइस में कन्वर्ट हो जाए। यानी अगर हम उसी वाटर को 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देते हैं तो वो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कूल, ठंडा होके आइस यानी Solid बन जाएगा। तो अगर लिक्विड, वाटर लिक्विड फॉर्म में है, अगर उसे 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देंगे तो वो गैस बन जाएगा, अगर उसे 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देंगे तो वो Solid बन जाएगा, यानी आइस बन जाएगा। तो ये क्या है कि हमारे थ्री सब्सटेंस हैं। अब इसके जो कंपैरिजन है Solid, लिक्विड, गैसेस की, वो क्या-क्या होती है। टेम्परेचर हर चीज, सब चीज पर डिपेंड करता है। वो टेम्परेचर जिसमें जो सभी, जिसमें सारे फेस, तीनों फेस, तीनों फेस कौन-कौन से हैं हमारे, Solid, लिक्विड और गैस, ठीक है, जिसमें तीनों फेस एग्जिस्ट होते हैं, वो पॉइंट जिसमें तीनों फेस एग्जिस्ट होते हैं उसे ट्रिपल पॉइंट बोलते हैं, ट्रिपल पॉइंट।
चलिए स्टार्ट करते हैं। जो Solid, लिक्विड और गैसेस के कंपैरिजन है वो क्या होते हैं। सबसे पहला जो कंपैरिजन है कि जो Solid के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पैक्ड होते हैं, टाइटली पैक्ड होते हैं। जो इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस होता है उनके बीच में वो ten raise to power minus eight centimetre का होता है। जबकि लिक्विड के केस में क्या होता है कि जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्लोज होते हैं एक दूसरे के, लेकिन कम Solid के कंपैरिजन में कम क्लोज होते हैं। तो इंटरमोलिकुलर जो डिस्टेंस होता है वो Solid से ज्यादा होता है, यानी कि जो इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस होगा वो Solid से ज्यादा होगा लेकिन गैस से कम होगा, वो होते हैं लिक्विड्स। नेक्स्ट होते हैं मॉलिक्यूल्स। जो गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो जो मॉलिक्यूल्स होते हैं इसमें जो डिस्टेंस होता है वो बहुत ज्यादा होता है, एक मॉलिक्यूल का दूसरे मॉलिक्यूल से बहुत ज्यादा डिस्टेंस होता है। तो ये फर्स्ट कंपैरिजन है। नेक्स्ट, जो सॉलिड्स होते हैं उसमें इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होती है क्योंकि इसके मॉलिक्यूल्स पास पास होते हैं। लिक्विड के केस में वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है Solid के कंपैरिजन में, जबकि गैसेस के केस में ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है ये नेग्लिजिबल होती है, यानी कुछ ज्यादा नहीं होती, नेग्लिजिबल, क्योंकि गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होते हैं। नेक्स्ट होते हैं सॉलिड्स। Solid की डेंसिटी यानी मॉलिक्यूल जो सॉलिड्स में होते हैं उनकी डेंसिटी, कितने ज्यादा मॉलिक्यूल्स हैं, Solid के केस में वो बहुत ज्यादा होते हैं। जब लिक्विड की डेंसिटी Solid से लो होती है और गैसेस से ज्यादा होती है, और गैसेस की जो डेंसिटी होती है वो बहुत लो होती है। नेक्स्ट है कि जो सॉलिड्स होते हैं एक फिक्स लेटिक पोजीशन में होते हैं, एक फिक्स पोजीशन में, यानी कि एक अरेंजमेंट होती है इनकी मॉलिक्यूल्स की। तो ये क्या है, क्रिस्टल लेटिक होते हैं जो कि फिक्स अरेंजमेंट में होते हैं। Solid जो है इसमें कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं होती, ठीक है। ये क्या होते हैं, इनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ये अपनी जगह पे वाइब्रेट करते हैं, जबकि लिक्विड के केस में इनको फ्रीडम होती है कहीं भी मूव करने की। लिक्विड के मॉलिक्यूल्स कहीं भी मूव करने के लिए फ्री होते हैं। इसमें इनके मॉलिक्यूल को मूव करने की भी फ्रीडम होती है, रोटेशन करने की फ्रीडम होती है और वाइब्रेटरी मोशन की भी फ्रीडम होती है। जबकि गैसेस के केस में ऐसा न, क्या होता है कि गैसेस के केस में जो मॉलिक्यूल होते हैं वो बहुत दूर दूर होते हैं, तो इसमें लार्ज रोटेशन होती है, वो बहुत ज्यादा रोटेश कर, रोटेशन करते हैं, वाइब्रेटरी प्रोसेस होता है और ट्रांसपेरेंसी होती है, बहुत ज्यादा ट्रांसपेरेंसी होती है क्योंकि वो कहीं भी मूव कर सकते हैं बहुत ही ज्यादा।
नेक्स्ट है Solid, जो नेक्स्ट कंपैरिजन है, जो सॉलिड्स होते हैं उसमें इसकी जो प्रोसेस होता है ये लीस्ट एनर्जी को प्रोसेस करते हैं। जो मॉलिक्यूल्स होते हैं लीस्ट एनर्जी को ये प्रोसेस करेंगे, जबकि लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उनमें हाई एनर्जी होती है सॉलिड्स के कंपैरिजन में। जब और गैसेस में लार्ज ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं बहुत ज्यादा एनर्जेटिक होते हैं, यानी कि इजीली मूवमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि Solid जो होती है इसकी पर्टिकुलर शेप होती है, डेफिनेट शेप होती होगी और डेफिनेट वॉल्यूम भी होगी, यानी कि एक पर्टिकुलर शेप में मिलते हैं और एक पर्टिकुलर वॉल्यूम, जो शेप है उसकी वॉल्यूम भी होती है। लिक्विड के केस में कोई शेप नहीं होती लिक्विड की, उसे जैसे वेसल में डाल दो उसकी शेप वैसी ही बन जाती है, लेकिन एक पर्टिकुलर वॉल्यूम जरूर होती है। गैसेस के केस में गैसेस की ना तो कोई शेप होती है और ना ही कोई वॉल्यूम होती है। नेक्स्ट, Solid जो होते हैं वो लीस्ट कंप्रेसिबल होते हैं, यानी कि अगर उन्हें दबाते हैं तो बहुत ज्यादा कम कंप्रेसिबल होते हैं, कंप्रेस नहीं होते। जबकि लिक्विड में ये हाई कंप्रेसिबिलिटी होती है Solid के कंपैरिजन में, हम इन्हें थोड़ा कंप्रेस कर सकते हैं। जबकि गैसेस में बहुत ज्यादा कंप्रेसिबिलिटी होती है, हम गैसेस को बहुत ज्यादा कंप्रेस कर, कर सकते हैं। उसमें क्या होते हैं, हाई कंप्रेसिबिलिटी होती है और थर्मल एक्सपेंशन होती है। तो ये क्या है, ये Solid, लिक्विड और गैसेस के बीच में डिफरेंस होता है। इसकी अगर एक और डेफिनेशन देखें Solid लिक्विड के केस में, तो Solid एक ऐसी State Of Matter होती है जिसमें एक पर्टिकुलर शेप होती है और पर्टिकुलर वॉल्यूम होती है, definite shape and definite volume. जबकि लिक्विड के केस में ये जो State Of Matter होती है, इस स्टेट में डेफिनेट वॉल्यूम तो होती है लेकिन डेफिनेट शेप नहीं होती है, क्योंकि ये जिस भी वेसल में डालेंगे वो वैसी ही शेप ले लेगा। जबकि गैसेस के केस में इसकी डेफिनेशंस हैं, ये, ये ऐसे State Of Matter है जिसमें ना तो डेफिनेट शेप होगी, नो ना, ना ही डेफिनेट वॉल्यूम होगी। ये गैसेस की डेफिनेशन होती है। तो टू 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 हमें डेफिनेशन की और उनके कंपैरिजन किए, तो ये हमारे Solid, लिक्विड और गैसेस को रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन Solid, लिक्विड और गैसेस के अलावा भी दो स्टेट और होती हैं जो कि फोर्थ और फिफ्थ स्टेट होती है। तो जो फोर्थ स्टेट होती है उस स्टेट को बोलते हैं प्लाज्मा स्टेट। प्लाज्मा स्टेट एक ऐसी स्टेट होती है जिसमें मिक्सचर होता है, ये वाली स्टेट इसमें मिक्सचर होता है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आयंस का, उसको बोलते हैं प्लाज्मा स्टेट। ये क्या होता है कि प्लाज्मा स्टेट में हम कंसाइडर मिक्सिंग करते हैं इलेक्ट्रॉन्स की और पॉजिटिव चार्ज आयन की, और उन, उनकी फॉर्मेशन होती है और सुपर हीटिंग जो गैस स्टेट से, तो ये जैसे कि सन और स्टार्स में जो होती है, इसको हम प्लाज्मा स्टेट बोलते हैं। दूसरी स्टेट होती है सुपर कूल्ड स्टेट। देखिए फिफ्थ स्टेट होगी सुपर कूल्ड जो सॉलिड्स होते हैं, सुपर कूल्ड Solid या स्टेट। इस स्टेट में क्या होगा, जो एटम होते हैं वो लूज कर देते हैं अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी, यानी अपनी अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं और क्या होते हैं, कंडेंस हो जाते हैं और फॉर्म कंडेंस होके एक सुपर एटम बना लेते हैं। इसे सुपर कोल्ड स्टेट बोला जाता है। तो ये होते हैं हमारे solid, liquid, gases, plasma and super cooled states. Thank you.
Thank you for watching this video. और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.